सो गाइस, जैसे कि आप लोगों को पता है आज है संडे और हर संडे को अपन करियर टॉक के एपिसोड्स लेकर आते हैं और कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग करियर रिलेटेड टॉपिक पे डिस्कशन करते हैं। तो यार आज जो है करियर टॉक एपिसोड नंबर 15 में बनाने जा रहा हूं और आज की जो टॉपिक है वो काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है। बट उससे पहले गाइज, अगर आपका कॉलेज रिलेटेड रिव्यू हमारे थ्रू देखना चाहते हो तो हमारा एक यूट्यूब चैनल है College Gyan24, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, आप जाओ वहां पे आपको प्राइवेट कॉलेजेस की रिव्यूज वगैरह आपको मिल जाएंगे और उससे आपको आइडिया हो जाएगा कौन सा कॉलेज कैसा है, एडमिशन लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। ठीक है, कोई बात नहीं, उस पर भी काम चल रहा है। बट आज अपन करियर टॉक एपिसोड नंबर 15 पे डिस्कस करने वाले हैं, दैट इज Without IIT क्या मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है क्या? देखो वैसे देखा जाए तो एक होता है आईआईटी मेन फर्स्ट एग्जाम, उसके बाद आईआईटी एडवांस। अगर आपने आईआईटी एडवांस निकाल लिया तो फिर आईआईटी और एनआईटीज आपके रैंक बेसिस पे मिल जाते हैं। ठीक है, चलो उसके बाद अगर आपने मान लो एडवांस नहीं निकाल पाए, सिर्फ आईआईटी मेन आपने निकाला है तो आईआईटीज नहीं मिला, ट्रिपल आईटी और एनआईटी मिल सकता है अगर अच्छा रैंक रहा तो, और रैंक अच्छा नहीं रहा तो गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाते हैं। तो एक बच्चे का मुझे वही कमेंट आया था कि सर मैंने आईआईटी एग्जाम में मेरा रैंक बहुत कम आया है, या फिर एक बंदा और था उसने बोला सर मैंने आईआईटी का एग्जाम ही नहीं दिया, तो क्या मुझे गवर्नमेंट कॉलेज में इंजीनियरिंग करने को मिल सकता है क्या? यार ये वीडियो सिर्फ इंजीनियरिंग वाले स्टूडेंट्स के लिए है, तो बाकी अगर कोई बंदे देख रहे हैं तो आप मूव ऑन कर सकते हैं। वैसे ट्रस्ट मी मैं बता दूं, आप लोग के लिए भी वीडियो लाएंगे। अगर आप बीके बीकॉम वगैरह फील्ड से हो, बैचलर ऑफ आर्किटेक्ट, बीएड वगैरह हो, तो आप क्या गवर्नमेंट कॉलेज में डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हैं क्या? इस पर भी अपन एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे, but this is this video is only for engineering students. ठीक है, चलो नाउ अब अपन डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। बट एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप लोगों से, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना, बेल आइकन को क्लिक कर लो हर संडे को ऐसे ही वीडियोस के लिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
हे गाइस, कॉलेज एडमिशन और काउंसलिंग से रिलेटेड किसी भी तरह की इंक्वायरी के लिए आप हमारे साथ अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। Just click on book a call, then on appointment page select your services like college counselling, click on that, choose your date, then choose your scheduled time like this. Now put your email, name, phone number and related question and then click on that tick button and submit it.
तो यार इस टॉपिक को अपन एक छोटे छोटे पॉइंट्स की हेल्प से समझने की कोशिश करेंगे। फॉर एग्जाम्पल, आपने आईआईटी एग्जाम नहीं दिया है, ठीक है, आपको गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए या फिर आप उसके इंटरेस्टेड हो कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लेना होगा।
आपके मन में ये सोच इसलिए आया है क्योंकि हो सकता है कि आपकी ट्वेल्थ क्लास में आपका जो परसेंटेज है वो बहुत अच्छा हो, है ना। जनरली ये थॉट हर बच्चे के मन में नहीं आता है। अगर आपका ट्वेल्थ का परसेंटेज अच्छा नहीं है, आपने IIT exam भी नहीं दिया है, तो आपके मन में ये थॉट आएगा नहीं कि यार मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाए, क्योंकि आपको पता है यार आपको नहीं मिलेगा, आप प्राइवेट में ही एडमिशन लोगे। बट अगर आपके मन में ये क्वेश्चन आया है तो जाहिर सी बात है यार कि आपका ट्वेल्थ का जो परसेंटेज है ना 95, 96, 98 के आसपास है आपका। फिर यहाँ पे एक क्वेश्चन और आ सकता है कि सर फिर उन ब, जिन बच्चों का 96 98 परसेंटेज आया है तो वो बच्चे पागल थोड़ी ना जो IIT exam नहीं देंगे। नहीं यार, ठीक है, मैं पागल नहीं कहूंगा, लेकिन हाँ होते हैं कुछ बच्चे जिन्हें नहीं पसंद, नहीं जाना उनको IITs NITs में, उनको बस एक गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाए, उनको एक पाथ मिल जाए, वो बस अपना खुद ही अच्छा कर लेंगे, ठीक है। ऐसे कुछ बच्चे होते हैं जो नहीं देते हैं, या फिर कुछ बच्चे हो ऐसे होते हैं जो मजबूरी की वजह से, कुछ कुछ मजबूरी हो या फॉर्म छूट गया हो, डेट क्रॉस हो जाए, इस तरीके से चीज़ें निकल गई हो और उनको एडमिशन इसी साल लेना है, then उनके माइंड में ये थॉट आते ही आते हैं। तो मैं आपको एक बहुत अच्छा यहाँ पे एग्जांपल देके समझाता हूँ। मान लीजिए आपका ट्वेल्थ क्लास में 98% आया है और आपने IIT exam नहीं दिया है। वहीं एक और बच्चा है जिसका ट्वेल्थ में जस्ट पास है वो, ठीक है, 45%, और उसने IIT JEE का एग्जाम दिया है और उसके 10-15 नंबर आ गए हैं या फिर एक नंबर भी अगर उसका आ गया है, तो जी हाँ वो बंदा आपसे ऊपर है, 98% वाला बंदा से ऊपर माना माना जाएगा उसको, है ना। तो ये चीज का ध्यान देना, अगर आप दे सकते हो ना तो जरूर IIT का एग्जाम दो, क्लियर है। अब ये तो भाई पहली चीज हो गया, मैंने आपको बता दिया क्या कौन ऊपर है। अगर आप किसी केस में बैठते हो, आपने IIT का एग्जाम नहीं दिया, आपका परसेंटेज अच्छा है, वहीं एक और बंदा है जिसका परसेंटेज ठीक ठाक है बट उसने IIT का एग्जाम दिया, उसकी रैंक बहुत कम है, बहुत कम नंबर है, तो उस बंदे को ज़्यादा प्रेफरेंस देगा कोई कॉलेज एज कंपेयर टू आपको, है ना। बट फिर से अपन वापस से अपन ओरिजिनल टॉपिक पे चलते हैं, स्टार्टिंग वाले, क्या गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है या नहीं सर, बस आप ये तो बताओ। तो मैं आपको बता दूं कि जी हाँ मिल सकता है, बट उसके कुछ टर्म्स एंड कंडीशन है। अगर आपने आपका ट्वेल्थ में अच्छा खासा परसेंटेज है, परसेंटेज मैटर करेगा इस केस में। अब यहाँ कोई बच्चा ये क्वेश्चन मुझसे पूछ देना कि सर मेरा ट्वेल्थ का भी परसेंटेज अच्छा नहीं है, मैंने IIT exam भी नहीं दिया, क्या मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है क्या यार? तो फिर यार मैं इसका जवाब नहीं दे पाऊंगा क्योंकि इसका जवाब आपको भी पता है कि नहीं मिलेगा, ठीक है। तो अगर आपका ट्वेल्थ का परसेंटेज अच्छा है, आपने IIT exam नहीं दिए हैं, फिर भी आपको गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए, आप इंटरेस्टेड उसमें, तो जी हाँ आपको मिल सकता है, बट उसके कुछ टर्म्स एंड कंडीशन है जो आपको ध्यान में रखने होंगे। वो क्या है सर, वो प्लीज हमें बताइए, है ना। तो देखो यार, जो बंदे काउंसलिंग करते हैं ना, जो काउंसलर होते हैं, लाइक ठीक है, जो काउंसलर्स वगैरह होते हैं उनको इनका बहुत आइडिया होता है। देखो ऐसा कोई कॉलेज है नहीं, मतलब टॉप के कॉलेजेस छोड़ दें, टॉप के गवर्नमेंट कॉलेज को छोड़ दिया जाए तो मैक्सिमम जितने भी कॉलेज है ना उसमें सीट ड्रॉप होती ही होती है, कुछ ना कुछ सीट बची जाती है किसी ना किसी डिपार्टमेंट में जो कि नहीं भरती हैं। अगर आपको उसका पता चल जाए तो आप डायरेक्ट जाकर वहां पे एडमिशन ले सकते हो। हाँ मानता हूं आपके मन चाहा ब्रांच नहीं मिलेगा, बट अगर किसी, मान लीजिए आप मैकेनिकल के लिए गए बट जो इलेक्ट्रॉनिक या केमिकल या बायोकेमिकल ब्रांच के लिए सीट खाली है, तो अगर आपको लेना है तो आप ले सकते हो उसमें एडमिशन, परसेंटेज ट्वेल्व का ठीक ठाक है तो, है ना। अब दूसरा सर क्या कमीशन या घूस दे के, यार इंटरनेट का जमाना है, ऑनलाइन दुनिया होती जा रही है, डिजिटलाइजेशन होते जा रहा है, तो ये फंडा अब धीरे धीरे 90% के आसपास खत्म हो चुका है। 10% है, है ना, थोड़े बहुत बहुत ज़्यादा बहुत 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 ज़्यादा जुगाड़ है तो कुछ कुछ हो गया, बट जनरली देखा जाए तो ये चीज़ अब पॉसिबल नहीं रह गया है, ठीक है। तो यार जाहिर सी बात है आपको पता होना चाहिए कि किस गवर्नमेंट कॉलेज में IIT exam मतलब काउंसलिंग हो गया, सब कुछ हो गया, उसके बाद भी सीट उसमें बची है। आपको अगर ये पता है तो आप उसमें एडमिशन ले सकते हो और किसी के रेफरेंस की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट जाओ, है ना, परसेंटेज वगैरह दिखाओ, एडमिशन ले सकते हो। अच्छा कुछ गवर्नमेंट कॉलेज ऐसे ही होते हैं ना, वो चलो कि मान लो उनकी सीट नहीं भरी आईआईटी से, उन्होंने बच्चा लिया, काउंसलिंग फर्स्ट काउंसलिंग में सीट नहीं भरी, सेकंड में काउंसलिंग में भी सीट नहीं भरी, तो वो कॉलेज क्या करते हैं थर्ड टाइम में ना वो एक सीएलसी लेवल करा देते हैं, कॉलेज लेवल काउंसलिंग करा देते हैं। उसमें अगर आपने आईआईटी का एग्जाम नहीं भी दिया है ना, या फिर आपका ट्वेल्थ में परसेंटेज कम है या ज्यादा है, तो उसके बेस पे आप अप्लाई कर सकते हो सीएलसी राउंड में, और उस राउंड में अगर मिलना होगा तो आपको मिल जाएगा, ठीक है, आप परसेंटेज अच्छे खासे होंगे तो आपको डायरेक्ट मिल जाएगा गवर्नमेंट कॉलेज में पढ़ाई करने को, ठीक है। वहीं अगर आप जैसे ये तो इंजीनियरिंग बीटेक लेवल की मैंने बात किया, वहीं अगर आप मान लो आपने बीटेक प्राइवेट कॉलेज से किया, अब आपको एमटेक वगैरह या एमबीए इंजीनियरिंग कॉलेज से करना है, तो trust me guys PG courses के लिए ना गवर्नमेंट कॉलेजेस की बात करूं तो यार 50 टू 60% ही सीट फुल होते हैं गेट के थ्रू, बाकी पूरी सीट खाली रहती है। मेरे कितने दोस्त जो हैं उन्होंने प्राइवेट कॉलेज से अपना इंजीनियरिंग किया और आज गवर्नमेंट कॉलेज से एमटेक या एमबीए कर रहे हैं, बड़े आराम से मिल जाता है, कोई घूस वूस नहीं, डायरेक्ट मिल जाता है, क्योंकि पीजी कोर्सेज में वैसे भी बहुत कम ही लोग जाते हैं उस फील्ड में, और जो और इसलिए सीट काफी खाली रह जाती है, तो आप कर सकते हो। तो आपके मन में अगर कहीं ऐसा कुछ है कि आपका ट्वेल्थ का परसेंटेज खराब है तो कोई बात नहीं, आप किसी आराम से किसी नॉर्मल प्राइवेट कॉलेज या अच्छे प्राइवेट कॉलेज से अपनी इंजीनियरिंग कंप्लीट करो, है ना। उसके बाद अगर फर्दर पढ़ाई करनी है, एमटेक एमबीए करना है, तो काफी सारे गवर्नमेंट कॉलेज आपको मिल जाएंगे एमटेक एमबीए करने का विदाउट गेट एग्जाम क्वालिफाई किए मिल जाएंगे। मस्त एडमिशन लो, पढ़ाई करो, पैकेज बढ़ाओ, मजे लो, ठीक है।
तो यार आई होप आपको जवाब मिल गया होगा। तो आप काउंसलर के कांटेक्ट में रहा करो, है ना। अगर ऐसा कुछ आपको करना, आपका ट्वेल्थ का परसेंटेज अच्छा खासा है, आपको कोई गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए, कोई भी ब्रांच आपको मिल जाए, बस आपको गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए, तो आप काउंसलर्स के कांटेक्ट में रहो, है ना। सिर्फ मैं ही नहीं, और भी बहुत लोग मिलो, बट थोड़ा दलाली से बच के रहना, इसमें भी फ्रॉड वगैरह बहुत चीज़ें होती है, तो थोड़ा सा सबसे सतर्क करके रहना और पता करते रहना। कॉलेजेस में खुद भी कॉल करके आप पूछ सकते हो, ठीक है। हमारे पास भी कॉल आएगा तो हम भी पता करेंगे ना, हम भी तो कॉलेज एडमिनिस्ट्रेटिव से ही बात करेंगे, इससे अच्छा आप खुद ही बात कर लो, है ना। काउंसलिंग होने के बाद कि सर खाली है क्या, है ना, तो अगर है तो थोड़ा बहुत पैसा, मतलब घूस नहीं कहेंगे, थोड़े बहुत दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार एक्स्ट्रा पैसा फीस में आपकी ऐड हो जाती है, बट आपको एडमिशन मिल जाता है। तो आपको पता करते रहना पड़ेगा, एक लिस्ट रेडी करके अभी से स्टार्ट कर लो। कॉलेज, गवर्नमेंट कॉलेजेस कम रैंक वाले, है ना, उनको इकट्ठा कर लो, और जब काउंसलिंग, फर्स्ट काउंसलिंग खत्म हो जाए, सेकंड काउंसलिंग में कॉल कर करके पता करो उनसे, सर क्या कुछ सीट बचा है क्या, तो वो खुद ही बताएंगे कि हाँ इस ब्रांच में सीट है, अगर आप एडमिशन लेना चाहो तो आ जाओ, मिल जाएगा, ठीक है। तो आपका बस ट्वेल्थ का रैंक थोड़ा अच्छा खासा होना चाहिए, नहीं तो दो बंदे आ गए उसी सीट के लिए तो उसका परसेंटेज आपका ज़्यादा है तो उस बंदे को मिल जाएगा, आपको नहीं मिलेगा। तो सब चीज़ों का ध्यान में रखना है आपको, ठीक है। आई होप यार इस वीडियो से कुछ सीखने को आपको मिला होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट करियर टॉक के एपिसोड में। तब तक के लिए good bye and take care. Video पसंद आया तो लाइक करके जरूर जाना, काफ़ी मेहनत करते हैं ऐसे ऐसे कंटेंट आपके लिए लेकर आने के लिए। Good bye and take care.